दोस्तों नमस्कार, Homeo Gyan homeopathy चैनल पर आपका फिर से स्वागत है। आज हम बात करेंगे अश्वगंधा के बारे में। दोस्तों अश्वगंधा एक ऐसी मेडिसिन है जो सैकड़ों सालों से आयुर्वेद में यूज हो रही है और होम्योपैथी में भी इसका इतिहास सौ साल से ज़्यादा पुराना है। दोस्तों एक इंडियन हर्ब है, इसे इंडियन जिंगसिंग भी कहा जाता है और इसमें से जो है वो घोड़े जैसी स्मेल भी आती है। कहते हैं इसकी जो जड़ का जो पाउडर बनता है उसमें स्मेल जो है अश्व जैसी स्मेल आती है, इसलिए इसको अश्वगंधा भी कहा जाता है, क्योंकि इस जड़ी बूटी में से अश्व जैसी स्मेल आती है, महक आती है। आइए जानते हैं दोस्तों कि अश्वगंधा का इस्तेमाल कहाँ कहाँ हो सकता है, किस किस बीमारी में हो सकता है और जो है ये कहाँ पर इफ़ेक्टिव है। दोस्तों पहले हम आपको बताएंगे किस किस प्रॉब्लम में इसका उपयोग होता है और फिर उसके बारे में बताएंगे कि ये कैसे ली जाती है। फिर बाद में हम इसकी रिकमेंडेड डोज के बारे में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों आप जो है ध्यान से देखिएगा और रिक्वेस्ट है कि इसको एंड तक देखिएगा ताकि आपको पूरी तरह से इस वीडियो का फ़ायदा मिल सके, आप इसके बारे में अच्छी तरह से जान सकें। दोस्तों अश्वगंधा जो बेस्ट मेडिसिन जो मानी जाती है वो मानी जाती है Immunity बूस्टर के लिए, यानी कि ये रोग प्रतिरोधक क्षमता को कई गुना बढ़ा देती है। जी हाँ दोस्तों, ये इसका बहुत ही बेहतरीन गुण है कि अश्वगंधा लेने पर रोग प्रतिरोधक क्षमता कई गुना बढ़ जाती है और इसीलिए ये माना जा रहा है कि ये कोविड नाइन्टीन यानी कि कोरोना वायरस के खिलाफ जो है एक बहुत अच्छा हथियार साबित हो सकती है। दोस्तों जिन लोगों में Immunity का लेवल बहुत अच्छा होता है उन लोगों पे कोरोना का कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता है, ख़ास असर नहीं पड़ता है कोविड नाइन्टीन का, वो लोग बहुत जल्दी रिकवर कर जाते हैं। इसीलिए ये माना जा रहा है कि अश्वगंधा जो है बहुत ही कारगर मेडिसिन है कोविड नाइन्टीन के इन्फेक्शन से फाइट करने के लिए, क्योंकि इसको लेने से Immunity बूस्ट होगी और Immunity अगर बूस्ट होगी तो बॉडी जो है, शरीर जो है कोविड नाइन्टीन के इन्फेक्शन से बखूबी लड़ेगा और जीत जाएगा। तो इसलिए जो है ये माना जा रहा है कि कोविड नाइन्टीन के अगेंस्ट जो है जो अश्वगंधा है एक बहुत ही अच्छी और प्रभावशाली मेडिसिन हो सकती है। दोस्तों ये टेस्टोस्टेरोन जो होते हैं, जिन्हें हम मेल हार्मोन्स कहते हैं, उनको भी ये बढ़ाती है, उनको बैलेंस करती है। टेस्टोरे टेस्टोस्टेरोन के बढ़ने से जो मेल प्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं वो मजबूत होते हैं, जो है शरीर बनता है, गठीला बनता है और जो है जो दुर्बलताएं हैं, शारीरिक दुर्बलताएं, वो भी ख़त्म हो जाती हैं। तो ये जो है अश्वगंधा मेडिसिन जो है, ये हर्ब जो है, ये टेस्टोस्टेरोन को का लेवल बढ़ाती है, उसको बॉडी में बैलेंस करती है और मेल हार्मोन के बैलेंस होने से रिप्रोडक्शन की क्षमता बढ़ जाती है, यानी कि इरेक्टाइल डाइफंक्शन हो गया।
ठीक है, इनफर्टिलिटी हो गया मेल में, वो चीज़ें करेक्ट हो जाती हैं। और जिन लोगों को थोड़ा सा भी काम करने से, मानसिक काम करने से, शारीरिक काम करने से थकान होने लगती है, शारीरिक थकान होने लगती है और दिमागी थकान होने लगती है, उनके लिए अश्वगंधा बहुत अच्छी मेडिसिन है। अश्वगंधा दिमागी थकान और शारीरिक थकान में जिन लोगों में कमजोरी की वजह से या थोड़ा ही काम करने की वजह से शारीरिक थकान और मानसिक थकान पैदा हो जाती है, उनके लिए बहुत अच्छी है। जो लोग बहुत ज़्यादा दुबले पतले हैं उन लोगों के लिए अश्वगंधा अमृत है। अश्वगंधा मेल हार्मोन, जैसे कि हमने पहले बताया, मेल हार्मोन को इम्प्रूव करती है, उसकी मात्रा को बॉडी में बढ़ाती है, जिससे जो है शरीर गठीला होने लगता है, तंदुरुस्त होने लगता है और जो बहुत ज़्यादा दुबले पतले लोग हैं वो जो है नॉर्मल हो जाते हैं। ये अश्वगंधा का बहुत बड़ा बेनिफिट है। इसके अलावा अश्वगंधा अपच यानी कि जो डाइजेस्टिव इश्यूज होते हैं, खाना पचाने के जो इश्यूज होते हैं, पेट संबंधित जो डाइजेस्टिव डिसऑर्डर होते हैं, उसमें भी अश्वगंधा बहुत अच्छा काम करती है और बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन है। दोस्तों, जिन लोगों में अनीमिया होता है, अनीमिया इसका मतलब हो गया कि जो ब्लड सेल्स हैं उनका बैलेंस जब बिगड़ जाता है, यानी कि उनमें रेड ब्लड सेल्स की संख्या जब कम हो जाती है ब्लड के अंदर में, तो अनीमिया का लोग शिकार हो जाते हैं। उस केस में अश्वगंधा बहुत अच्छा इफेक्ट करती है और वो अनीमिक कंडीशन से पेशेंट को बाहर ला सकती है। अगर दोस्तों किसी को भी अनीमिया की शिकायत है या आपने फेस करी है या जो हमने प्रॉब्लम अभी तक बताई है उनमें से कुछ आपने फेस किया है, तो आप अश्वगंधा को ट्राई कर सकते हो। दोस्तों, ये प्री मैच्योर इजैकुलेशन में भी बहुत अच्छी मेडिसिन है। जिन लोगों में इरेक्टाइल डाइफंक्शन हो जाता है कमजोरी की वजह से, शारीरिक थकान की वजह से, मानसिक तनाव की वजह से, जिनमें प्री मैच्योर इजैकुलेशन होता है, उनके लिए अश्वगंधा रामबाण है। और अगर ढंग से ली जाए तो ये प्रीमैच्योर इजैकुलेशन की प्रॉब्लम को पूरी तरह ख़त्म कर देती है। अब बढ़ते हैं आगे। जी हाँ, ये यूटीआई में भी अच्छा काम करती है। एक ऐसी मेडिसिन है जो बहुत सारे रोगों पर काम करती है, इसीलिए अश्वगंधा को जो है एक किंग मेडिसिन के रूप में जाना जाता है आयुर्वेद में। ये यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन जो है, जिसे यूटीआई भी कहते हैं, पेशाब की जो रास्ते में जो इन्फेक्शन हो जाते हैं, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाते हैं, उनको भी फाइट करती है और ये उनको भी ठीक कर सकती है। दोस्तों, जिन लोगों को आर्थराइटिस की समस्या है, यानी कि गठिया की समस्या है, वात संबंधी रोग है, वो अगर अश्वगंधा लें तो उनको बहुत ही आराम आता है और ये बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है आर्थराइटिस के केस पे भी।
दोस्तों, जिन लोगों को भाई जिन लोगों को कैंसर का प्रॉब्लम है, दोस्तों ज़रा ध्यान से सुनिएगा, ये कैंसर सेल्स को रेप्लिकेट होने से रोकती है। ये एक ऐसी मेडिसिन है जिसमें कैंसर के सेल्स को बढ़ने से रोकती है, उनकी जो बढ़ने की रेप्लिकेशन की क्षमता है उसको घटा देती है। तो अगर किसी को भी कैंसर है तो अश्वगंधा उसको लेनी चाहिए। उससे कैंसर के जो सेल हैं उनका जो रेशो है बढ़ने का, अपने सेल्स को बराबर बढ़ाते रहने का, वो घट जाता है। और अगर ये इफ़ेक्टिव तरीके से ली जाए तो ये कैंसर की ग्रोथ को बहुत हद तक कम कर देती है। तो जिन लोगों को जो कैंसर पेशेंट हैं वो अपनी दवाएँ वैसे ही खाते रहें जैसे खा रहे हैं, उसके साथ साथ अश्वगंधा लेंगे तो कैंसर का जो रोग है वो बढ़ेगा नहीं, वहीं रुक जाएगा और कैंसर ग्रोथ कम हो जाएगी। दोस्तों, जिन लोगों में हाइपरटेंशन यानी कि हाई बीपी की समस्या रहती है उनमें भी अश्वगंधा कामिंग इफेक्ट, शांत करने वाला इफेक्ट देती है और हाइपरटेंशन को भी रिड्यूस करती है। तो आप जानते हैं कि इसकी रिकमेंडेड डोज क्या है। दोस्तों, अश्वगंधा हमेशा ही मदर टिंचर के रूप में रिकमेंडेड होती है। ये बाकी की हायर पोटेंसी में भी यूज हो सकती है, उसमें की भी जाती है अलग तरीके से, लेकिन ये ashwagandha mother tincture में सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होती है, इसे मदर टिंचर में ही लेना चाहिए। आइए दोस्तों जानते हैं किस रोग में, किस प्रॉब्लम में इस मेडिसिन को कितना लेना है। दोस्तों, जिन लोगों में Immunity पावर बहुत वीक है, बहुत कमज़ोर हैं, समय समय पर बीमार पड़ जाते हैं, या जिनको कोविड नाइन्टीन से अपनी सुरक्षा करनी है, अपनी Immunity पावर बढ़ानी है, तो बीस drop, twenty drop in half cup of water, आप आधा कप पानी ले लें, उसमें बीस ड्रॉप डालें और इसको लेते रहें सुबह दोपहर शाम, दिन में तीन दफ़े, और तब तक लेते रहें जब तक आपको Immunity बूस्ट करने की आवश्यकता है और जब तक आप स्वस्थ नहीं हो जाते हैं। दोस्तों, वीक जिन लोगों की बहुत ज़्यादा बॉडी कमज़ोर है और बहुत दुबले पतले हैं, उनको भी बीस ड्रॉप हाफ कप वाटर पे लेना है, आधा कप पानी के अंदर बीस ड्रॉप डाल करके लेना है और थ्री टाइम्स से डे लेना है, दिन में तीन दफ़े लेना है। कब तक लेना है? कम से कम तीन महीने तक लेना है। इससे उनका टेस्टोस्टेरोन लेवल बढ़ जाएगा और जो वीक बॉडी के शिकार हैं, जो बहुत कमज़ोर हैं, वो मसल्स वाले हो जाएंगे और मजबूत हो जाएंगे। जिन लोगों में प्रीमेच्योर इजैकुलेशन और इम्पोटेंसी की प्रॉब्लम है, नपुंसकता की जिनमें अवस्था है, वो भी आधा कप पानी में बीस ड्रॉप लेंगे और दिन में तीन दफ़े लेंगे और एटलीस्ट कम से कम तीन महीने तक तो ज़रूर लेंगे। जिन लोगों का बॉडी और मेंटल टायर्डनेस बहुत जल्दी हो जाती है, यानी कि थोड़ा सा काम करने पे भी बहुत ज़्यादा थक जाते हैं, उन लोगों को भी ये मेडिसिन आधा कप पानी में बीस ड्रॉप डाल करके लेनी है और थ्री टाइम्स ए डे लेनी है और एटलीस्ट तीन महीने तक लेनी है। तीन महीने तक लेंगे तो ठीक हो जाएंगे।
दोस्तों, जिन लोगों जो लोग एनीमिक हैं, जिन लोगों में एनीमिया की प्रॉब्लम है, खून कम बनता है, उनको तीन से चार महीने तक ये मेडिसिन लेनी है और 20 बूंद आधा कप पानी में डाल करके गुनगुने पानी में या फिर नॉर्मल पानी में, रूम टेम्परेचर के पानी में लेनी लेनी है। सर्दियों में गुनगुने पानी में ज़रूर लेनी है। जिन लोगों को आर्थराइटिस की समस्या है, गठिया की समस्या है, जोड़ों में वात संधि है, बहुत ज़्यादा दर्द होता है, उनको भी ये 20 बूंद आधा कप पानी में लेनी है, दिन में तीन दफ़े लेनी है और कम से कम छः महीने के लिए लेनी है। उसके बाद भी अगर लगता है कि रोग बाकी है, वैसे छः महीने में बिल्कुल ठीक हो जाते हैं, फिर भी लगता है बाकी है तो इसको लॉन्गर ड्यूरेशन भी लिया जा सकता है। दोस्तों, जिन लोगों में सोने की समस्या है, यानी कि इंसोमेनिया है, नींद नहीं आती है, उनको भी ये 20 ड्रॉप हाफ कप वाटर में लेनी है, दिन में तीन बार लेनी है, सुबह दोपहर शाम, और कम से कम एक महीने के लिए लेंगे। एक महीने में इंसोमेनिया ठीक हो जाता है। और इसके अलावा जितनी भी डिजीज़ हमने अभी तक इसमें सुबह शुरू से लेकर के अब तक डिस्कस करी हैं, उन सारी क्रॉनिक डिजीज़ में ये 20 बूंद आधा कप पानी में लेनी है, दिन में तीन बार लेनी है, और कब तक लेनी है, जब तक कि आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है। तो मोस्टली जो प्रॉब्लम्स हैं वो दो से तीन महीने में सॉल्व हो जाती हैं। जो क्रॉनिक डिजीज़ हैं जो लंबे टाइम से चली आ रही हैं, उनमें कभी कभी ये छः महीने भी ले सकती है। लेकिन ये बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है, बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। दोस्तों, एक चीज़ ध्यान रखिएगा, होम्योपैथिक दवा किसी भी तरह के भोजन के तीस मिनट पहले या बाद में ही ली जाती है, तो ये बहुत अच्छा इफेक्ट करती है। दोस्तों, अगर हमारी जानकारी आपको पसंद आई हो तो हमें सब्सक्राइब, लाइक और बेल आइकन जरूर दबाइएगा। और हमारी रिक्वेस्ट है, हमारे चैनल को सर्च कीजिए, जाइए देखिए, वहाँ पर बहुत अच्छे अच्छे वीडियो हैं जो आपके काम आ सकते हैं और आपको हेल्प कर सकते हैं बहुत सारी बीमारियों में, बहुत सारी प्रॉब्लम्स में। धन्यवाद, thank you.